सब्सक्राइब कीजिए आयोटा इंस्टिट्यूट चैनल को और प्रेस कीजिए बाव आइकन को ताकि आपको मिल सके हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले और ये बिलकुल फ्री है अगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो ज़रूर पहले चैनल सबस्क्राइब कर ले और बेल नोटिफिकेशन जरूर दुबाएं ताकि ऐसे डेली अपडेट्स में आपको इंट्रेस्टिंग वीडियो मिलते रहें तो हम क्या करने वाले हैं? हम यहां पे A और B की वेलासिटी को रिजॉल्फ करने वाले हैं सबसे पहले यहां पे हम क्या बोलेंगे? इसका वेलासिटी X कमपोनेंट का कितना होगा? 30 का क्या लिखा जा सकता है? कॉस ओफ 37 और इसका Y कमपोनेंट कितना होगा? Y कमपोनेंट होगा आपका 30 का क्या लिखा जा सकता है? साइन ओफ 37 अब साइन 37 मेरा 3 बाए 5 है तो 5, 6 जा 6, 3 जा 18 तो Y कमपोनेंट 18 आया वैसे ही है कॉस ठाडिशन 4 बाए 5 5, 6 जा 6, 4 जा 24 यह इसके X और Y होगा? Similarly इसके X, Y निकालता हूँ तो इसके X कमपोनेंट हो गया माइनस X वाला यह हुआ 40 का क्या लिखा जा सकता है? कॉस 53 और इसका Y कमपोनेंट हो गया आपका 40 का लिखा जा सकता है साइन ओफ 53 अब कॉस 53 होता है साइन 37 के बराबर 3 बाइ 5, 5, 8 जा 8, 3 जा 24 हो गया वैसे ही यहाँ पे साइन 53 कॉस 37 होता है 4 बाइ 5, 5, 8 जा 8, 4 जा 32 अब यहाँ पे क्या करते हैं? किसी एक पार्टिकल को रोक देते हैं किसको रोकते हैं? जिसका Y कमपोनेंट वेलासिटी कम हो तो मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे इस वाले पार्टिकल को रोका जाए ए वाले पार्टिकल को रोका जाए 2 डाइमेंशनली ठीक है? तो यहाँ पे हम देख सकते हैं इसका X कमपोनेंट है 24 और इसका X कमपोनेंट है आपका 32 वैसे इसका भी आपका X component है 24 और इसका Y component है मेरा 18 अब मैं बोल रहा हूँ इसको रोकने की बात हो रही है तो इसको रोकने का मतलब क्या हो जाएगा इसको रोकने का मतलब नीचे लगाईए 18 तो इस पर भी नीचे लगाईए 18 and similar way में इसको रोकने के लिए 24 इस पर पीछे लगाईए तो इस पर भी 2-dimensionally क्या लगाई जाए 24 पीछे लगाई जाए तो ये तो पूरा का पूरा completely क्या हो गया मेरा stop हो गया A body completely stop हो गया और अगर B body की बात की जाए तो B body हम क्या बोल सकते है B body 32 उपर 18 नीचे तो net velocity का हुआ उपर 14 और 24 और 24 तो net velocity कितना हुआ 48 हुआ अब मुझे पता करना है 1 second के बाद इसका separation कितना होगा तो ये समझे है ये origin रहा और origin से एक particle 48 और 14 से फेका गया है तो 1 second के बाद उसका मैं X coordinate और Y coordinate निकाल सकता हूँ तो X coordinate और Y coordinate निकालने जाओं अगर इस origin मानते हुए तो X direction के लिए displacement लिखा जा सकता है SX is equal to UT plus half 80 square प्रोजेक्टाइल मोशन की बाद की जा रही है तो SX, X direction में displacement हो रहा है minus X, X coordinate तो minus X X direction की initial velocity है, minus 48 और कितना टाइम के बाद पता करना है after one second और प्रोजेक्टाइल मोशन में X direction का acceleration कीतना होता है 0 तो यहां से आपका X component कीतना आ गया 48 इसका X coordinate आ गया minus 48 similar way में इसका Y coordinate निकाला जाए चलिए, Y coordinate निकालते है तो यह relative है यह relative है, with respect to A की बाद बाद बहुरी है तो UT प्लस क्या बोल रहा हूँ half 80 square मेरा अब मैं क्या बोल रहा हूँ Y direction में displacement तो उपर हो रहा है plus Y Y direction की initial velocity कितनी है 14 और Y direction में अगर मैं बात करूँ net relative acceleration कितना है तो इस पे भी G नीचे लगेगा इस पे भी G नीचे लगेगा therefore relative acceleration क्या बोला जा सकता है 0 Y direction का तो यहां से Y component कितना आ गया 14 आ गया तो मेरा X component आ गया Y component आ गया अब मुझे पूछा गया है separation between them after 1 second तो 1 second के बाद body B यहां रहेगा और A origin पे रहेगा तो origin से यहां तक का जो total displacement होगा वो total displacement पूछा गया है that is हम लिख सकते हैं is equal to root under आपका आएगा 48 square plus 14 का square जब इसको आप निकालेंगे देख रहे हैं 8 का square होगे आपका 64 और 14 का square 4 का square 16 तो 4 और 6 add होके यह 2500 आएगा इसे calculate करेंगे और 2500 का root कितना हो जाता है 50 meter तो हम बोल सकते हैं one second के बाद दोनों particle के बीच की separation 50 meter होगा तो यह है आपका question number ना next का solution यहां तक का आप screen relative motion in lift में बात करने तो projectile motion in a lift moving with acceleration A upwards तो कोई अगर lift मेरी A acceleration से उपर जा रही है तो उसका हम projectile motion का time of flight maximum height और आप बात करेंगे range कितना होगा तो चलिए हम देखते हैं तो जब U speed से किसी particle को project किया जाए at an angle theta तो उस projectile motion में हम तीन चीज़े बात करेंगे उसका range कितना होगा उसका time of flight कितना होगा और maximum height कितना होगा और maximum height पे आपका x direction की velocity का component कितना होगा तो हम इनके formula अगर लिखने जाएं तो x direction की velocity at highest component वो तो क्या रहेगी unchanged वो मेरी highest height पे हम बोल सकते हैं x direction की velocity मेरी u cost इताई रहेगी y direction में motion का lift इसको affect नहीं करेगा तो highest height पे velocity का जो component होगा वो मेरा u का cos theta ही होगा मैं बोल सकते हूं highest height पे speed भी u cos theta होगी अब बात की जाए time of flight range और maximum height तो हम time of flight बात करें अगर ground पे एक particle project किया जाता तो time of flight होता 2u sin theta by g range हमारा formula होता u square मेरा हाता sin 2 theta divided by g करके और maximum height आती u square sin square theta by 2g यहाँ पे जो मेरा g है वो effective g है अब यहाँ पे अगर lift मेरी उपर जा रही है तो इस projectile पे एक gravity तो नीचे लगी रही होगी as well as यह अगर lift उपर जाएगी तो pseudo force कहा लगेगा नीचे तो यहाँ पे आपका जो effective g हो जाएगा वो g plus क्या बन जाएगा तो जहाँ पे भी हमारा g दिख रहा है वहाँ g के जगे लगा दे g plus a जहाँ g दिख रहा है वहाँ लगा दे g plus a और जहाँ g दिख रहा है वहाँ लगा दे g plus a तो जब एक projectile को आप throw करते हैं एक lift में तो उस projectile का time of flight और let's say range और maximum अगर lift ऊपर जा रही है तो इस सभी क्या हो जाएंगे decrease कर जाएंगे क्योंकि denominator बढ़ रहा है जबकि x direction की velocity का component at highest point वो unchanged रहेगा तो यह है आपका relative motion in lift यहां तर काप screenshot ले relative motion in lift पे question करते हैं a lift is moving with acceleration a उपर की तरफ एक lift a acceleration से जा रही है person inside the lift throws the ball upwards with a velocity u relative to hand hand के respect में वो एक ball को उपर थो करता है u speed पे find time of flight of ball and maximum height reached by the ball in lift अगर मैं बोलता कि let's say highest point पे जाने के लिए हम क्या बोल सकते हैं highest point पे जाएगा तो velocity कितना हो जाएगा 0 अगर मैं उच्छब लिखने जाओ इसके लिए let's say तो हम बोल सकते हैं initial velocity का आपका component कितना हो जाएगा y direction में plus u उपर थो की है highest point पे जाके velocity का component y direction का कितना हो जाएगा 0 फिर हम बात करें highest height तक जाने के लिए time कितना लगेगा half of time of flight और ये displacement कितना हो जाएगा ये straight पे जाके maximum displacement और plus h max बोल सकते हैं क्योंकि उपर है अब बात ओ रही है net acceleration g effective जो आमने बोला था तो gravity तो नीचे लगेगा as well as ये lift उपर जा रही है जिसके वज़े से pseudo भी नीचे लगेगा तो आपका g effective जो हो जाएगा अब वो कितना हो जाएगा g ना होके g plus a हो जाएगा जो नीचे की तरफ लगेगा तो यहां पे g effective की जगे लिख दिया जाए minus of g plus a अब equation लिखते हैं सबसे पहले हम क्या लिखने जा रहे है v is equal to u plus a t तो y direction के लिए v is equal to u plus a t लिखता हूँ तो highest point पे velocity 0 initial velocity u और acceleration हो गया minus of g plus a into time कितना होगा मेरा t by 2 तो यहां से मैं time निकालूँ तो यहां से time आया 2u divided by g plus a तो यह तो आया time of flight अब बात की जाए आपके maximum height के maximum height के लिए क्या लिखा जा सकता है maximum height के लिए लिख सकते हैं v square equal to u square plus 2s खलिए तो v square is equal to मेरा है u square plus क्या लिखने जा रहा हूँ 2as तो highest point पे velocity कितनी हो जा रही है 0 initial velocity y component कितनी है plus u 2a कितना है a है minus of g plus a तो यह minus हो गया g plus a y direction का displacement कितना है h max यहां से हमारा h max की value कितनी आ जाएगी तो यहां से h max आ जाएगा is equal to u square divided by 2 times कितना आ गया मेरा g plus a तो यह हो गया maximum height of the projectile तो यह है आपका relative motion in lift equation यहां तक का आप screen relative motion में river problem हम solve करने जा रहे हैं तो सबसे पहले हम relative motion in river flow समझेंगे फिर river problem in one dimension और river problem in two dimension को हम देखेंगे तो सबसे पहला topic है relative motion in river flow तो यहां पर मैं लिख रहा हूँ if a man can swim relative to water with velocity vmr let's say water के respect में एक कोई आदमी let's say swimming कर रहा है with velocity हम क्या लिख सकते हैं vmr यह man की velocity है किस के respect में river के respect में vmr is the velocity of man relative to river and water is flowing relative to ground with velocity vr और जो water है water ground के respect में कितनी velocity से flow कर रहा है vr velocity से flow कर रहा है then velocity of man relative to ground is हम यह बात करना चाहते हैं तो हम relative concept से क्या जानते हैं vmr is equal to मैं क्या लिख सकता हूँ vm minus vr और जब कुछ ना दिया हो तो आप किस के respect में समझेगे यह ground के respect में तो मुझे यहां पे जो vr दिया हुआ है वो velocity of river किस के respect में given है ground के respect में इसको हम vector form में लिख देते हैं यह रहा तो मैं यहां से क्या लिख सकता हूँ यहां से अगर मुझे बोला गया then velocity of man relative to ground मुझे यह पता करना है तो man की velocity ground के respect में कितनी कहलाएगी is equal to vrg को यहां लाते हुए यह बन गया मेरा vmr plus यहां क्या बन गया vrg तो अगर मुझे man की velocity river के respect में पता है और river की velocity ground के respect में पता है तो इन दोनों को vectorial ले add किया जाए तो वो मुझे देगा man की velocity किस के respect में ground के respect में अब मैं बोल रहा हूँ अगर river की velocity zero हो जाए मतलब किस के respect में ground के respect में यह vr जो है यह अपना अगर zero हो जाए मतलब river flow नहीं कर रहा जैसे एक swimming pool समझ ही है तो उस case में यह part आपका zero हो गया तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे man की velocity ground के respect में is equal to क्या हो जाएगा man की velocity river के respect में एक swimming pool में अगर कोई आदमी swimming कर रहा है तो उसके अंदर swimming pool के अंदर कोई observer अगर उससे देखता है तो उसको जो velocity दिखाई देगी तो ground में जो observer होगा उसको भी उतनी ही velocity दिखेगा क्योंकि river अभी move नहीं कर रही तो हम बोल सकते हैं man की velocity ground के respect में ground पे खड़ा होके कोई observer अगर देखे और river में कोई अगर आदमी boat में बैठा है वो उसको देखे दोनों को क्या दिखाई देगा man की velocity same दिखाई देगी क्योंकि river अभी move नहीं कर रही यह अपका still water है तो यहां से हम लिख सकते हैं velocity of man in still water मतलब river flow नहीं कर रही is equal to velocity of man with respect to river man की velocity river के respect नहीं किसके बराबर लिखते हैं is equal to man की velocity जब वो still water में जितने swimming कर रहा होगा उस velocity के बराबर तो यह है relative motion in river flow के बारे में आगे बढ़ने से पहले यहां तक आप स्क्रेंश river problem in one dimension one dimension मतलब जिस direction में river flow कर रही है उसी direction में आदमी swimming करता है या तो along the river flow या opposite to the direction of river flow यहां पर हमें given है velocity of river is u let's say हम बोलते हैं river मेरी आगे flow कर रही है u velocity से मतलब यह कौन सी velocity है यह velocity है river की किस के respect में ground के respect में यह let's say u eye cap है आपका vector form में बोलू इसे तो this is u eye cap तो velocity of river with respect to ground यह कितनी आपकी plus u eye cap लिखे जा सकती है similar way में हम बात करें यहां पर भी आपका river जो है वो x direction में flow कर रहा है with respect to ground और उसकी value मुझे कितनी इदे रखी है u eye cap करके and velocity of man in still water is v man की velocity still water में कितनी है मुझे v और still water का मतलब क्या होता है still water का मतलब अभी हमने देखा था man की velocity river के respect में अगर still water बोला जाए तो उसका मतलब river के respect में मतलब river के respect में यह आत्मी v velocity से आगे जा रहा है और यह आत्मी river के respect में पीछे की तरफ आ रहा है अगर man की velocity जो swim कर रहा है man अगर उसकी velocity along the direction of river flow हो जाए जिस direction में river flow कर रही है उसी direction में आत्मी swimming कर रहा है उसे कहते हैं downstream down मतलब along the direction of river flow जिस direction में river flow कर रही है उसी direction में आत्मी swimming करे और upstream का मतलब क्या होता है upstream का मतलब river अगर x direction रही है तो आत्मी उसके opposite direction में swimming करे that is opposite to the direction of river flow वो हमारा क्या क्या लाता है upstream stream और अभी हमने discuss किया थे यहां पे अगर मैं बोलूं man की velocity river के respect में इसको आप क्या लिखते हैं velocity of man minus velocity of river और कुछ ने given मतलब किसके respect में ground के respect में तो मैं पता करना चाहता हूँ ground के respect में इस man की velocity कितनी होगी that is vmr plus ये क्या हैगा मेरा vrg अब इसे vector form में हम यह लिख दे रहे हैं और इसका use करते हैं यहां पे अगर कोई ground में खड़ा हुआ कोई observer इसको देखता है let's say इस आदमी को तो उसको इस आदमी की velocity कितनी दिखाई देगी वो हम पता करना चाहते है velocity of man with respect to an observer on the ground तो मैं यहां पे क्या बोल रहा हूँ man की velocity आपकी ground के respect में अगर हम पता करना चाहते है is equal to मेरा है यहां पे vmr plus vrg अब vmr plus vrg अगर मैं बात करूँ vmr plus this is vrg तो हम क्या बोल सकते है man की velocity ground के respect में मतलब ground में खड़ा हूँ observer को इस आदमे के velocity कितनी दिखाई देगी तो हम vector form में लिखने के बात करें तो man के velocity river के respect में कितनी है vrg आई कैप फिर river के respect, river के velocity ground के respect में कितनी है आपकी यह vrg यू आई कैप प्लस U का आई कि उसके हैं हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि अगर रीवर 10 मीटर पर सेकंड से फ्लो कर रही है आदमी 2 मीटर पर सेकंड से स्विमिंग कर रहा है स्टिल वाटर में तो हम बोल सकते हैं कि जो ग्राउड में घड़ा हुआ दिखेगा उसको क्या दिखेगा इस आदमी की net velocity क्योंकि दोनों सेम direction में है तो 10 plus 2 कितना हो गया 12 meter per second से move करता दिखेगा next आते हैं जैसे इस में upstream की बात की जाए तो हम बोल सकते हैं कि let's say man की velocity river के respect में कितनी है vector form में बोलू तो minus vi क्या यह पीछे की तरफ के respect में ground में खड़े हो observer को इसकी net velocity कितनी दिखाई देगी जैसे यह 10 है यह 2 है तो हम क्या बोलेंगे यहां पर हम लिखेंगे man की velocity with respect to an observer on the ground is given as vmr plus यहां पर आएगा मेरा vrg करते हुए अब vmr तो मेरा कितना है minus v i cap put कीजिए minus v i cap plus lever की velocity ground के respect में है plus u का i cap तो यहां से मैं बोल सकता हूँ कि ground में खड़ा हुआ कोई observer को इस man की velocity कितनी दिखाई देगी u minus v का i cap अगर मैं बोल रहा हूँ u अगर जादा है जैसे यह 10 है और यह 2 है तो इस ground में खड़े हो observer को इसकी net velocity 8 meter per second से इस direction में flow करता दिखेगा आगे हम इस formula का use ना करके direct बोल सकते हैं 10 और 2 तो यह net 12 हो गया with respect to an observer on the ground और यह अगर 10 होगा यह 2 होगा तो ground में खड़ा हो observer को इसकी velocity दिखाई देगी 8 meter per second तो यह है downstream upstream on river flow in one dimension तो आगे बढ़ने से पहले यहां तरखाब screenshot next question पर आते हैं river problem in one dimension पर बेस्ट a swimmer capable of swimming with velocity V relative to water jumps in a flowing river having velocity U man swims a distance D downstream and returns back to original position find out time taken in complete motion तो यहां पर क्या दिया है a swimmer V velocity से swim कर रहा है और यह V velocity कौन सी है यह V velocity है man की किसके respect में river के respect में और यहां पर आपको given है river जो flow कर रही है उसकी velocity U दिवे तो U river की velocity है किसके respect में ground के respect में मतलब ground के respect में यह river U से flow कर रही है तो पहले बोला है man swims a distance D downstream पहले तो यह आदमी A से B point जाता है at a distance D downstream downstream मतलब along the direction of river flow covering a distance D फिर जैसे यह इस B point पहुंचता है फिर वापस से returns to original position मतलब वापस से B से A आता है तो river तो मेरी आगे ही है move कर रही है river flow आगे कर रही है U से अब आदमी पीछे आ रहा है किस velocity से V velocity से तो यहाँ पे फिर से यह इस distance को cover करेगा D distance को इस total motion में कितना time लगेगा तो अगर मैं बोलूँ यहाँ पे ground के respect में इस man की velocity अभी हमने देखा था V से आगे है और U भी आगे है तो ground के respect में इसकी velocity कितनी हो जाएगी V plus U वैसे इसकी भी velocity ground के respect में हम कितना लिख सकते हैं अब इसको अगर वापस यहाँ आना है मतलब V की value जादा होने चाहिए तभी यह यहाँ swim कर पाएगा तो यह 10 होगा यह 2 होगा तो 8 meter per second से यहाँ पाएगा therefore यहाँ पे हम बोल सकते हैं यहाँ पे speed होगी मेरी V minus U direction तो minus I cap होगा अब downstream जाने में यहाँ आपका downstream situation है downstream जाने में time कितना लगेगा time is equal to distance by speed और सारी speed किसके respect में ground के respect में is equal to V plus U वैसे upstream आने में कितना time लगेगा तो upstream आने में distance D हो गया और speed होगे मेरी V minus U तो total time हम बोलें तो यहाँ पे total time मेरा कितना किलाएगा total time is equal to upstream का time प्लस क्या लिखा जा सकता है downstream का time अब upstream का time मेरा कितना है upstream का time है d by क्या लिख रहा हूँ V minus U वैसे downstream का time कितना है तो downstream का time है d by V plus U LCM लिया जाए dv plus du plus dv minus क्या लिख सकता हूँ, du, denominator में, a plus b, a minus b है, तो यह हो गया, v square minus u square, du से du cancel हुआ, उपर आया, 2vd divided by, denominator में बन जाता है मेरा, v square minus u square, तो इतना time इस को लगेगा, पहले तो downstream जाने में a से b, फिर upstream आने में b से a, तो यह है आपका relative motion in river flow, in one dimension पे best question, यहां तक आप screenshot ले, तो student, आज हमने river flow in one dimension देखा, और relative motion in lift हमने discussion किया, hope आपको वीडियो पसंद आया, पसंद आया, जरूर से वीडियो लाइक करें, और दोस्तों के साथ जितना हो सके, शेयर करें, और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो जरूर च के हमारा latest वीडियो सबसे पहले और यह बिल्कुल free है,